NIOS से DELED की डिग्री लेकर सरकारी शिक्षक बनने का ख्वाब पाल रखे अभ्यर्थियों के लिए बुरी खबर है। अब NIOS की डिग्री पर सरकारी शिक्षक नहीं बन सकते हैं, ये मामला अब साफ हो गया है। सरकारी शिक्षक बहाली में NIOS से DELED किए अभ्यर्थियों को मौका नहीं मिलेगा। केंद्र सरकार ने ये अधिसूचना जारी करके साफ कर दिया है। आरटीआई एक्ट के तहत पूछे गए एक सवाल के जवाब में केंद्र सरकार ने यह जवाब दिया है। सूचना में सामने आई बातें NIOS सिर्फ उन्हीं अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए जो पहले से सेवा में हैं। इसका मतलब ऐसे शिक्षक जो पहले से सेवा में हैं, NIOS से DELED करने का लाभ सिर्फ उन्हीं को होगा। साथ में अगर वो प्राइवेट स्कूल में कहीं कार्यरत हैं तो बस वहीं कार्यरत रहेंगे, उन्हें सरकारी नौकरी में इसका कोई लाभ नहीं मिलेगा। आपके स्क्रीन पर आप पढ़ सकते हैं, दो वर्षीय DELED कोर्स के नाम पर नौकरी पाने के मामले में बड़ा पर्दाफाश हुआ है। वैसे बेरोजगार को भी अप्रशिक्षित शिक्षकों के नाम पर इस कोर्स में नामांकन ले लिया गया जो विद्यालयों में कार्यरत भी नहीं थे। मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार ने स्पष्ट किया है कि NIOS से DELED कोर्स मात्र सेवारत अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए था। इस आधार पर सरकारी स्कूलों में प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्ति नहीं हो सकती। ये बड़ा बड़ा झटका है। सरकारी स्कूल में अब उनको पद स्थापित नहीं किया जा सकता इस डिग्री के आधार पर। आलोक कुमार नामक एक व्यक्ति द्वारा मांगी गई जानकारी के जवाब में 25 जुलाई को मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंडर सेक्रेटरी अशोक गिरी ने यह जानकारी दी है कि DELED कोर्स सिर्फ ऐसे अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए था जो प्राइवेट स्कूलों में कहीं कार्यरत हैं। उन्हीं अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए है जो पहले से सेवा में हैं। बीएड कॉलेज ने कहा अब ऊँट आया है पहाड़ के नीचे। बीएड कॉलेज चलाने वाले कई प्रबंधक ने इस आरटीआई के सामने आने के बाद कहा है कि इस तरह एक बड़ा फर्जीवाड़े पर रोक लग सकेगा। अभी टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कफेन के निदेशक संतोष कुमार ने भी इसका स्वागत किया है और कई अन्य बीएड कॉलेज के जो बड़े संस्थापक हैं उन्होंने कहा है कि DELED कोर्स के नाम पर बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा हुआ है और ऐसे अप्रशिक्षित को प्रशिक्षण देने का मामला सामने आया जो स्कूल में है ही नहीं। जबकि एचआरडी मंत्रालय का सीधा निर्देश था कि जो ऐसे शिक्षक हैं जो कहीं स्कूल में पदस्थापित है उन्हीं को DELED कोर्स करवा करके प्रशिक्षण दिया जाए, क्योंकि अक्टूबर 2019 के बाद अप्रशिक्षित शिक्षक स्कूल में नहीं होने चाहिए।
शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2019 में इसका जिक्र है और अब ये सामने आ रहा है कि DELED कोर्स के आधार पर सरकारी स्कूलों में शिक्षक के रूप में पदस्थापित होने का दावा नहीं कर सकते अभ्यर्थी। और ये बड़ा झटका लगा है NIOS से DELED की डिग्री लेने वाले अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए, जो सोचते थे कि उनको स्कूलों में पदस्थापित कर दिया जाएगा सरकारी स्कूलों में। और कई अभ्यर्थियों ने तो सीटेट तक का एग्ज़ाम दे डाला कि सीटेट एग्ज़ाम परीक्षा पास करने के बाद सरकारी स्कूलों में अप्लाई किया जाएगा। जबकि सबसे बड़ी बात यह है कि डेढ़ लाख दो लाख रुपए खर्च करके बीएड और DELED की डिग्री लिए हुए अभ्यर्थी अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहे थे कि हमने इतना पैसा खर्च किया और NIOS से डिग्री लेकर हमारे बराबर कोई शिक्षक बनना चाह रहा है, ये गलत है। क्योंकि जब सरकार की मंशा ऐसी ही है तो सभी को निःशुल्क बीएड और DELED करवाना चाहिए। पर अब ये बड़ा झटका NIOS से डिग्री लिए अभ्यर्थियों को लगा है कि अब उनको सरकारी नौकरी में किसी भी प्रकार की तरहीज नहीं दी जाएगी। और इस खबर के साथ ही सपना टूटा है NIOS से DELED किए अभ्यर्थियों का सरकारी शिक्षक बनने का।